नमस्कार, just 2 minutes with Rahul Nagda में आपका स्वागत है। फेमस इंडियन पैलेसेस में Mysore palace का भी नाम है। इस वीडियो में Mysore palace के 5 interesting facts देखेंगे, वो भी सिर्फ 2 मिनट में। तो शुरू करते हैं। कहा जाता है कि india का second most visited tourist attraction Mysore palace है, पहला taj mahal है। यहाँ पे साल भर tourist का आना जाना रहता है, पर यह संख्या dussehra के दौरान काफी मात्रा में बढ़ जाती है। सबसे पहले Mysore palace लकड़े से बनाया गया था। 1890s के dussehra उत्सव के दौरान ये पैलेस जल गया था। आज जो हम ये पैलेस देखते हैं ये 1890s के बाद इसका पुनर्निर्माण हुआ है। आज जो हम Mysore palace का स्ट्रक्चर देखते हैं वो इस पैलेस का फोर्थ वर्जन है और इसे बनाने में 15 साल लगे थे। ब्रिटिश आर्किटेक्ट हेनरी इरविन ने इस पैलेस को 1897 से लेके 1912 तक बनाया था। Mysore palace का एक खास attraction है इस पैलेस को लाइट से जगमगाते हुए देखना। हर संडे, पब्लिक हॉलिडेज और dussehra के दौरान ये पैलेस लाइट से सजा रहता है। कहा जाता है कि इस पूरे पैलेस की बिल्डिंग के ऊपर 1 लाख बल्ब लगे हुए हैं। इस विशाल महल के परिसर में 12 मंदिर हैं, जिसमें से सबसे पुराना फोर्टीन सेंचुरी का है। इन सभी मंदिरों में कलात्मक चित्र और अलंकृत वास्तुकला विवरण है। तो दोस्तों, ये थे Mysore palace के 5 interesting facts. अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक करें, कमेंट करें और दूसरों के साथ शेयर करें। इस चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।